उसके पाद कुछ important observation है जो आपको नजर आ रही है बुक ने heading मनाई विए some important observation part number one में नजर आ रही है वो मैं आपको बता रहे तो सबसे पहले part one नी point number one है page number 275 पे क्या करा चाहिए जरा उसको हम discuss करते है यह यह जो binomial है ला करना जा रहे हैं कि अगर आप nc0 nc जो binomial coefficient है अगर आप इनको different form में लिखना जा रहे हैं तो कैसे लिखोगे जरा मैं पहली आपको clear कर देता हूं इस पर जो इस पहले पास इसको जर्णा इस लिख सकते हो एक ही पावर सबसे पहले पास दूसरा लिखावे nc1 nc1 वाश्म्लिफाय कैसे करोगे n factor 1 factorial n minus 1 factorial 1 इसको कैसे इसको कैसे चाप्यों सब्सक्राइब करोगे चैटर नम्हें न में बताया था मैने कि आप उपर को लिख विस तरह एं एन माइनस अन्यृब और यह नीचे तो पने ज़ड़ा पर आए इक एक एक से रोज़ अच्छा एन माइनस वन और एन अपॉर्प्टोरियल यह कैंसे तो पीछे मज़ेगा एन ऐन माइनस वन अपॉर्फटोरियल एडी पावर एन-2 बीकर्स कहने का मतलब यह है कि कि आप combination को असानी से यहां पे solve कर सकते हो मतलब आप combination C की formula लिखो आप already उसको simplify कर दो और आपको pattern नजर आ रहा है simplify किस तरीके से आपने करने है अगर अब observe करो denominator में 0 factorial है यहां पे n के नीचे 1 factorial है यहां पे 0 factorial था यहां तो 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 टो आप आप यहां पर होगा एं यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर एन ऐन माईनस रदा तो चौने में क्या होगा एंड एन-1-2 नीचे लिखावगा 3 factorial और a में क्या होगा a की पावर n-3 b की पावर क्यों तो कहने का मतलब nc0 nc1 nc2 उनको आप simplify भी कर सकते हो सवाल एक साथ जुरूत हमें क्यों पढ़ेगी जुरूत पढ़ेगी जुरूत पढ़ेगी कुछ ऐसी यह जो आपने बाइन फाम ला कंसी दे किया है इसमें एंड बेसमें वन के बागा या वन से ग्रेटर है मतलब पॉजरे मिंडीजर आप कहलो या नेचरल नमबर कहलो कोई भी आप बोल सकते हो लेकिन अब अगर एक नेगेटिव हो जाए मतलब बाइनमील में पापर नेगेटिव आजया है क्या करों कि इथे कंबिनेशन में नेगेटिव करोंगे कि सेंश ही निहीं बनेगी माइनस c2 माइनस 3c2 सुनाए'? सब्सक्राइब करबार हो कि इस इस था बीस चाहिए है तो इसको इस तरह विए स्था मिद्ग दो जरुद कोई मसना नहीं है लेकिन जब तो इस फॉर्म पर फॉर नेगेट टो एप आपसे लिक्टे पर आप जरुद में आपे नंवारल और होगी ज़नार्ट आपकी क्या है जल्रम एंचर अ solve करते हैं अब अब आपसेपेंड्म करते रहना है और माइनस वन n-2 सवाल कब तक करते जाओगे नॉर्मलिया आप कब तक एंसी डू था उप अपर नजिया था ओपर अना फैक्टोरिल नीचे था और आपने क्या लिख करता तो आपको प्र तो जैसे उपर मेज करके आप रूप गया नहीं तो जैसे उपर आप चलते दो होगे चलते जाओगे क्यूंकि आपको आप की इपने तो प्रकते करते तो आपने चलते जाना चलते जाना ठीक है कहां पर जाकर रोकना है जब n minus r हो जाए ठीक है बस्बस्थ जो उपर चीज है वही नीचे चीज आज चाहिए यहां पर फैक्टोरियल लाद हो गया फॉर जेहां अगर 5 है तो आप n minus 5 फैक्टोरियल पर रोच जाओगे जैसे है दो न मिला दो गया आप अप्तोरियल लिदा तो इसको अंप आप ही जाए आ जाने जाएका जिए से आज दो कि अनुद जाए आ पर में न मैंस उस तो में लिखते हम n-2 ले किiner किया हो तो लिए luris पेयर निसमें रहा है तो उससे पहले वरी में किया होगा r minus 1 तो मैंने तोUCK इसे पहले वरी एकलो करोगो न एक मजब आप से माइनस कर शोगे आर माइनस वन तो इस से पहले वाली तौंब एसके पहले सब्सक्राइब रोगी यह माइनस प्रफसर्थर ऋब गार लोगे यह वर रो इसे तरह करते करते हैं इसने 1 subterkt करोंगे N-R रहते हैं तो होगा यह कि N-R, N-R cancel जो यह वह नी द्रम उपर रहेगी जवाब है Denominator में क्या होगा, Denominator में R-Factorial होगा तो यह बच्छो General Drum की combination की form है, मतलब coefficient को N-C-R को आपने simplify करके इस form में लिखा है ठीक है, फिर क्या होगा, A N-R, B की power A, और यह है DR-1, आप कहरें का मतलब यह है कि अगर आप बोलो General Drum में R की value 5 आपको चाहिए, तो कोई बसना नहीं है नीचे 5 put करोगे, यहाँ पर 5 put करोगे, यहाँ पर 5 put करोगे, उपर क्या होगा, यहाँ पर 5 put करोगे, तो minus 5 plus 1 minus 4, इसका मतलब आपने minus 4 तक जाना है तो उसके अदर कौन-कौशी drum आ रही होगे, उपर N, N-1, N-2, N-3, N-1, तो जो R की value 5 put करोगे, वो बेसिकली छटी drum होगे, और छटी drum में numerator यह पुरा आ रहा होगा, denominator क्या होगा, 5 factorial, और यह हो जाएगा, A की power N-5, B की power 5, तो कहने का मतलब यह कि इस form में भी R की value 5 put करते ह लेकिन जब आप simplify कर लो, तो N-C-5, simplify होगे, यह हो जाएगा, N-C-5 को simplify करो, यह चीज़ आ रही होगे, तो यह जो general term है, उसको भी आपने simplify कर लिया, उसको भी आपने लिख दिया, चाहो तो यहां पर mention कर देना यह पूरी चीज, जो मैंने लिखी है, यह mention कर देना, ठीक है और आफनी term जो है, उसमें तो वैसी N-C-N है, N-C-N को simplify करोगे, बन ही आएगा, तो करते-करते, simple B-N हाजाएगा, तो कहने हैं का मतलब यह जो मैंने पूरा आपके लिखवाय है, यह मैंने, combination के बगए, combination को simplify करके, binamil तो यह आपने हों करवा दी, अब इसका फाइदा क्य तो आपको बुक में नजर आजिए होगी, बुक में जैनल नम्नी लिखी, वह 8.4 में बताएंगे, तो मैंने पहले ही बता दिया आपको, दूसरों पाइंट क्या लिखा है, 275 पे तो number of terms in the expansion is N-plus-1, वही जो मैंने आपको बात बताएगी, क्या अगर N है, तो खिंती number of term हो 10 और 10 से नहीं, यह नहीं नहीं बताएगे, और जो चौती चीज़ है, उससे हम एक और topic स्टार्ट कर रहे है, यह आपने कुछ observation, कुछ point मैंने आपको पहली बता देते हैं, आप कुछ deduction है, जो आप binary theorem से करते हो, वो deduction के अदर उनको देख लो, deductions, सबसे पहरे deductions क्या है, देखो, अभी जो बार्म में थेयरों हैं, वो a plus b की फॉर्म में लिखा है, अब different form में आता, for example, आपके पास है, 2 plus x की power 5, इस तरह आजाए, आपके पास है, 3x plus 4y की power 6, मतलब a और b कुछ भी हो सकते हैं, यहाँ पे a 3x है, b 4y है, यहाँ पे a 2 है, bx, अच्छा कर आजाए, तो आप इसको इस तरह consider करता, 3x plus negative 4y, whole power 6, कहने का मतलब यह, अब आपका a क्या हो जाएगा, 3x हो जाएगा, और b क्या हो जाएगा, minus 4y हो जाएगा, आप इस तरहा compensate कर रहे हो, तो अगर negative आए, अंदर, तो b को आप negative ले ले लेते हो, ताकि formula आपका वही लगे, formula में चैनिन ना, same ही general form यूज करोगे, आप ये वाला यूज कर लो, ये वाला यूज कर लो, 8.3 में तो कोई मस्ता नहीं है, मसला 8.4 में आएगा, जब n जो है न, वो के negative आजएगा, तब आप ये वाला यूज करना पड़ेगा, आपको, मतलब ये भी यूज करना पड़े तो वाँ पर सीवी जाओगे, आपको इस तरह करना है, तो एक तो मैंने आपको ये चीज़ बताइए, अब होगा ये के, for example, कुछ ऐसी की situations होती है, 8.4 में ऐसी situations आएंगी, कि जिसमें आपके पास, मैं बात में बता दूँ गए, लेकिन अभी आप ये समिट लो कुछ ऐसी आप अब ही के लिए आप ये समझ लो कि डेक्शन में करवार हो, तो आपको अब इससे बता रहो कि कुछ ऐसी situation होगी, जिसमें आप खुशुश करोगी कि यार, बस पहली term है, ठीक है, तो वन आएगा तो अब असाने से solve कर लोगे, तो अब जो पर डेक्शन आपको बताने आप करते हैं, एक पूट कर जाते हैं, क्योंकि अगर आप ऐसी series देखोगे, उसमें constant होते हैं, और x आ रहा होते हैं, ठीक है, उसमें कोई और b इस टाइल की जिदे नहीं आ रही होती, तो वही रोटेशन में consider करते हैं, जो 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 आपके बताने हैं, आपके यहां पर a की जगा 1 पुटकर 1 की पावर n क्या होते है, यहां पर n जो है, बत अपनी जगा पर आगया, a की पावर, a यहां पर 1 है बच्चों, तो जहां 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 A आ रहे हैं तो उसको लोगा इंग्नोर कर दो, क्योंकि a 1 है, बच्चों की कोई भी पावर आंसर बहां तो a को इग्नोर कर दो, पिसे क्या बच्चे का b, b यहां पर क्या x, तो जो जागा फिर, n, n-1 upon 2 factorial, again a को इग्नोर कर दो, b है यहां पर x, x का square, x is square, फिर तीसी तरम ही हो जाएगी, n, n-1, n-2, n-2, नीचे आजएगा 3 factorial, तीसी तरम में b cube होगा, तो यह x cube हो जाएगा, त n-1, n-2, up to, n-r, plus 1 तक जाना है, आपने ही नीचे होगा, r factorial, a को ignore कर दो, क्योंकि a 1 है, b की power, r होगा है, तो जो r है न यहां पर, उसको आप इस तरह लिए तो x की power, क्योंकि b की जगा आप export करोगे, तो यह हो जाएगा, x की power, तो general term में क्या होगा, x की power, r factorial, numerator ही होगा, और तो प्रीकि लाफ्री term है, उसमें क्या वाज आएगा, x की power है, जो यहां पर power होगी, वही x की बन जाएगी, तो same अब यह देखो की तरह easy version है, यह आपको apply करने में बड़ा होगा, simple, 1, plus nx, plus n, n-1, upon 2, factorial, x square, x, x square, x3, 5, x4, x5, कपी easy हो जाएगा है, तो यह आपने, जाएगे, तो यह चीज़ आते देखने, एक deduction तो आपने यह देखनी है, अब ज़रा दूसी deduction यहां पर करते है, दूसी deduction यह है, कि अगर आप इस वाली series में, x की ज़वाँ 0, put कर दो, तो वही जाएगी जो में आपको वहां पर बठाएगी, अगर आप यहां पर x की जवा 1 ही है, तो अब n, अब coefficient ही आ रही होंगे, बस, 2 factorial यह हो जाएगा, n, n-1, n-2, 3 factorial, और यह coefficient ही बचारे होंगे, रही होंगे, x तो आपका 1 हो गया पुरा, तो होगा गई, 1 प्लस 1 की आदे, 2 की पावन है, और अगर आप observe को रहा है, बेतर है, आप किस जगा पे पुट करो, और आपको ज्यादा बास दमझाएगी, जो एक combination की form में, n-0, n-1, इस form में एक formula ज्यादा डिसक्स किया जाता है, for example, आप यहाँ पे a और b की जगा बन, बी की जगा बन, तो होगा क्या, ज़स्त आपके coefficient बन नहीं, क्योंकि यह तो 1 हो जाएगा, यह भी 1, यह भी 1, तो आ आपके पास क्या होगा, n-0, n-c-1, n-c-2, जिनको आपके simplify किया, तो यह n हुआ था, यह n हुआ था, यह n हुआ था, यह n हुआ था, यह n, n-1, जो भी हुआ था, लेकिन simplify नहीं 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 है, क्योंकि इस form में जाया तर मशूर है, n-c-3, अब 2 करते-कर आफने term जोगी, n-c-n होगी, तो one press run के आदर 2 की पावर, n, ठीक है, तो यह हो जाएगा, आपको कहां तक जाना है, n-c-n, तो इस formula को बताया किस तरह जाता है, formula को बताया जाता है, कि sum of binomial coefficient किसके बराबर होते है, 2 की पावर, n के बराबर होते है, जो मैंने आपको यहां भी बताईती, of binomial coefficient किया होते है, 2 की पावर हैं, जो binomial की पावर है, वो 2 की पावर बनाओ, तो आपको जो binomial coefficient न, उनका sum मिलेगा, मैंने बताया था, binomial coefficient और बाकी coefficient में क्या पर्खे, तो यह formula आपको जो binomial की coefficient न, उनका sum देगा, इस से अगली deduction जो है, बच्चो, वो मैं आप लोग को generalized case क बता रहा है, क्योंकि वो मुश्किल है क्लाने के लिए, फैडल की बूक में लिखा वे, आप लोग की बुख में लिखा वे, यह शायद है, एक सेकंड, शायद नहीं है, आप लोग की बुख में नहीं है, जीरो वाला case डिसकस नहीं किया है, यहाँ पे, फैडल में है, मैं आप एकान करो, यह जो फामना लिखा है ना अपनों के सामने, a प्लस b की पावर n, इसमें a की जगा 1 और b की जगा माइनस 1 पुट करो, तो यह हो जाए कि 1, माइनस 1, और पावर में n डिसकस नहीं करना चाहा है, यहाँ पे, n में अगिया संधाने हो मसला हो, मैं पावर 5 ड 5C3, 5C4, 5C5, अच्छा, आप कावर सरे A B नहीं लिखा मैंने, क्योंकि A 1 है, तो A को इग्नोर कर दो, भई A 1 है, 1 की पावर है, 1 की पावर में सम्कुछ भी खतर भी हो जाए, बी नेगेटिव है हाँ पे, बी बहुत इंपॉर्टन डोलत आते रहेगा, बी पहने में तो र तरह में negative B की विज़ा से आ रहा है, क्योंकि B की पावर 1, B यहां में minus 1 है, minus 1 की पावर minus होती है, तरह में B square आ है, minus 1 का square positive, positive, negative, positive, negative, negative, और बुझे असल जहीं बतानी थे उसको ज़र अब्जाएगा, 1 minus 1, 0, यहां पे 0 आ रहेगा, और राटनेट साइट पर यह सब अब यहां से मैं आपको result बताने क्या लगा हो, उस result तरह फोकस करना, और result यह है, असरा मुझे नमस एक बात याद आद आई है, जो मैंने आपको प्रूल बताया था ना, कि NCR plus NCR minus 1 बराबर होता है, N plus 1 CR के, उसको पास कर रूल कहते हो, यह पास कर रूल कहते हो, यह पास क ना, उनको दूसरी सब ले जाते हैं, तो यह वारा negative बता चला जाएगा, यह बताएगा 5C1, यह negative है, इसको तो ले जाएगा 5C3, अच्छा, यह negative है, minus 5C5 ले जाएगा 5C5, और आपका लेट और राइटी साट पे जाएगा, 5C0, 5C2, 5C4, तो 5C0, 5C2, 5C4, जो मुझे बत सब यह है कि binomial में एक होते है, even coefficients, even coefficients कोन से होते हैं, जो even position पहोते हैं, दूसरी position पे, 4D position, 6D position पे आच भी पूजिशन पे इनको भी ऑप बलोगे एक होते हैं और पिशिन पर तीसरी पूजिशन पर पांस पर एक एक एंवन कोफिशेंट और समझाने का तरीका यह होता है और एक जो ऑफिशन बहुते ना इसके वज़ा जो निचे नमबर लिखाव है नीचे नमबर यहाँ पर लिखाव है तो मैं यह दूसरी वह लिख आपको बता रहा है जो इसको इंडेक्स नी बहुत है जो लिखाव है ना आपको बोलों इन नमबर की बिना पर एमन और कहते हैं कि यार यह और है तो इनका बोलते हो और पुछेंट तो मैं इस रिस्पेक्स और यहां पर भोड़ रहा है तो और यहां पर सम अपस में बराबर है आप वी ऑनामिल के अपके बांविटेंटे अपने लिख पास लिखेंगा जैसे प्रूफ करना है आपको जनलाइस बात कि आप कोई भी बाइनोमेल निकालो फॉर इसके बाइनों के सम के और किसी बाइनोमेल करो इन दोनों को आपकी पास इनका वाइनोमेल कोषॉपिशन का फॉर्मला क्या होगा है उसके बाइन प्रकॉपिशन यहीं के लिए उनके पर कोव बाइनोमेल वाइनोमिल उनका फॉर्मुला भी यह होगा टूगी पावर एक फॉर्मुला आपने देख लिए और इसमें इन दोनों को अगर वापस में एड़ करो तो अब्जर्फ करोगी फॉर्मुला तब यह पावर फाइफ माइनस वन यह होगी और आपके पास क्या लिखाओं का आप और प्लस नेगड़ तो इवन कोफिशेंट का समके बराबर आजिए का तो बीपावर एंद मैंने पता है तो जो एवन का फॉर्मुला वही और वही और नवन जाएगा तो यह फामुला भी आपने देगे लिए तो एक बड़ी डिडेक्शन थी यह मैंने आपनों को सिखा थी अब बच्छो आखरी टॉपिक है 8.3 का वह मिडल टॉम मिडल टॉम पर कॉंसेट होते हैं तो बच्छो याद रखो अगर आपके पास एक बाइनाम में लिखावा हो औ और उसमें जो एन है अगर यह एवन हो अगर एजए है तो आपको पता है नबर ऑफ टॉम्स जो है वो क्या आएगी और अगर यहां पर यहां पे 10 है तो कितनी टॉलगी तो कितनी नबर आएंगी तो याद रखना आपके पास और ट्रम आपके पास एक ही होती है आपके पास पांच प्रम कुछ भी है पहली दूसरी तीसरी चौती पांच भी यह पांच आपके ट्रम है लिए है तो मिल्म आपके पास एक आ रही होती कि अब आपके पास एक और ट्रम है और आपने मालूं करना हो तो इसकी आपके पास लिखावा हो है आगर आपके पास दिखावा ओके एंप्लस बीची पावर सेंट नहीं यह तो ओड्द हो देगा एप्लस बीची पावर एंट तो आपको पता है एक एपन आपको पर रहें कितने नपर करूंगी नौन नबर काँगी अगर आप वैसने सोचो ना तो नौ अगर ट्रॉम्स हैं तो चार इस तरफ चार इस तरफ दर्म्यान वाली मिडल होगी मतलब पांच भी जो होगी अगर आप कुछ सोचो लेकिन फॉर्मुला से भी आप मालूम करों तो आप सिंपल अगर एबर है तो आप यहाँ प्लस पांच भी हैं छटी हैं साथी हैं जैसी आपको बज़ देगा साथ ही हैं आप गणर्टरम का फॉर्म्रा यूज करोगे तो आपके पास साथ में त्रम आजाएगी और अगर आपके पास एंड और तो आपको बता है अगर एंड और है तो नंबर अफ टरॉम्स के आएंगी टर्म अगर अपके बन को मिडल नहीं होथा तो फरहाल क्या करते हो तीन इस तरफ करो तरम्यान की दोनों तरम जो है उसको मिडल घ्रम करोगे तो जब नंबर अफ टरम इवन है तो आपके बाद दो मिडल टरम आपके और यहां ऑड तो अब दोनों मिडल अभला करने का तो टोटल आठ नमारी है ना तो तीन इस तरफ करो चौती और पांची यह जोगी से निकाल लेते हैं तो सबसे पहले हैं कि 7 प्लस 1 अपॉण 2 तो देखो चौती टमारी है अच्छा दूसरा क्या है दूसरी टम के रिए 7 प्लस 3 अपॉण 2 तो दूसरी प्लस 3 अपॉण 2 तो दोनों की पुजिशन यह उन ट्रॉम को निकालने का फॉमला नहीं है पॉजिशन मालूं कर देंगे तो अब दोनों की पुजिशन इस तरह मालूं करोंगे और उसके बाद सानी से निकाल लोगे तो बच्छो एट पंट ठीक है डिटेल में टॉपिक कम्प्रीट होगे